गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स तो देखे आज हम नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले टॉपिक का नाम है बाइस थेओरम आप देखे जो बाइस थेओरम है यह ब्रिटिश मैथेमेटिशन थॉम्स बाइस नहीं दिया था और इट वस पब्लिश्ट इन दा यह सेवेंट प्रब्लिटी गो रिवाइस किया जाता है इन दा याट अव सम्सेंपल एंफमेशन फॉर पॉस्कुरियर प्रॉब्लिटी जो है वह निकाली जाती है इस थेओरम को इस थेओरम उफ इंवर्स प्रॉब्लिटी भी कहते ए अब देखे यह इसका फॉरमुला है निकालने का of a1 given b, मतलब you want कि b comes from a1, कि b जो है वो a1 से आए, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, probability of a1 multiplied by probability of b given a2, a1 sorry, a1 divided by probability of a1 multiplied by probability of b given a1 plus probability of a2 multiplied by probability of b given a2, मतलब what you want वो उपर आएगा, और total number of equally likely cases नीच आएगे, number of favorable cases यहां आएगे, तो आप क्या चाहते हैं कि जैसी यहां पर example दिया है एक machine का, कि आपका जो defective item है वो कहां से आए, machine 1 से, तो यहां पर यह A1 क्या है machine, probability of a1, और यह जो b है, that is defective item, that should come from a1, तो यह हमने उपर लिया, और नीचे लिया दोनों का total, similarly if you want कि it should come from a2, तो फिर formula यह हो जाएगा, A2 उपर हो जाएगा, और A1 और A2 का total है वो नीचे हो जाएगा, अब देखिए इसका proof, देखिए, suppose this is the machine, यह A1 B है, यह A2 B है, यह B, आप चाहते है, defective item क्या है, यहां पर B, तो आप क्या चाहते हैं, कि B आए, चाहिए वो A1 से आए, चाहिए वो A2 से आ probability लगा दीजिए, जो आपने यह बनाया, तो P bracket में B is equal to P A1 B plus A2 B, यह आपके हो गए equation number 1, इसी तरीके से अगर हम इन दोनों को देखेंगे, अब इसको कैसे निकालते हैं, इसको कैसे निकालते हैं, तो probability of A1 B, यह आपके additional theorem हो जाएगी, multiplication, यह आपके हो गई multiplication theorem, उपर वाल होना है, simple अगर यह event हमारे independent होते, तो आपका होजाता probability of A1 multiplied by probability of B, यह ना, लेकिन यह हमारी क्या है, dependent event, तो हम क्या गएगे, probability of A1 multiplied by probability of B given A1, यह ना, dependent event में यह होता ही, तो यह आपके equation 2 बन गई, similarly probability of A2 B, अगर यह निकालनी है, तो probability of A2 multiplied by probability of B given A2, यह equation बन गई, 3, यहां होता clear है, आप देखिए, इस 1 में इन दोनों को put कर देंगे, देखो यह जो B है, B is equal to A1 B, यह A1 B का यह है, A2 B, इसके equal to यह है, तो यह दोनों यहां गई, तो it means probability of B, इन दोनों का solution, कि probability of A1 multiplied by probability of B1, B given A1, plus probability of A2 multiplied probability of B given A2, यह equation बन गई आपके 4, आप देखिए, conditional probability आपने पढ़ी थी, multiplication थियोरम में, तो उसमें अगर probability of A1 oblique B निकालना है, A1 given B, तो उसका formula यह होता है, probability of A1 B divided by probability of B, यह आपके equation 5 बन गई, अब इसी equation नहीं क्योंकि बाइस थियोरम में भी यह ही use होती है, यह condition probability ही आपको निकालना है, तो probability of A1 given B is equal to A1 B, यह उपर आपने निकाला था, यह है, इसकी जगे यह आ गया, ऐसे नीचे आपको क्या निकालना है, probability of B, B यह है आपका, तो इसको यहाँ पूट कर दो, बन गया आपकी थियोरम, ऐसे probability of A to B, है न, A to B में, आपका जो है, यह formula होता है, conditional के according, probability of A to B, divided by probability of B, तो A to B, यह है, तो यह य जाएगी, divided by probability of B, तो यह आपका यह है, यह आपको यह नीचे आजाएगा, तो यह आपकी probability की जो बायस थियोरम है, यह आपकी प्रूफ होगी,